HareKrishna. श्रीमान जितामित्र प्रभु जी के द्वारा लिखित श्री भगवान ने कहा, श्रीमद् भगवत गीता कथा रूप के अंतर्गत अध्याय संख्या एक, श्लोक संख्या पैंतालीस का पाठ, अनुवाद तथा व्याख्या इस प्रकार है। श्लोक, यदि माम अप्रतीकारम् अशस्त्रं शस्त्रपाणयः धार्तराष्ट्रारणे हन्योस्तन्मे क्षेमतरं भवेत्। अनुवाद, अर्थात यदि शस्त्रधारी धृतराष्ट्र के पुत्र मुझ निहत्थे तथा रणभूमि में प्रतिरोध न करने वाले को मारे तो यह मेरे लिए श्रेयस्कर होगा। भगवद गीता एक पैंतालीस। अब प्रभु जी के द्वारा व्याख्या। इस श्लोक में अर्जुन श्री कृष्ण को अपनी संपूर्ण बातों का निष्कर्ष सुना रहे हैं। अधर्म से बचने के लिए वे अपने प्राणों का त्याग करना चाहते हैं। चूँकि पिछले श्लोक में अर्जुन ने कहा था कि वे युद्ध में अपने ही संबंधियों को मारने के लिए तैयार हो चुके हैं, अतः अब यह उचित नहीं होगा कि अर्जुन अपनी ओर से युद्ध बंद होने की घोषणा करें। अर्जुन ने अभी तक सोचा था कि शायद धृतराष्ट्र के पुत्र अर्जुन की शक्ति का अंदाजा लगाकर अपनी ओर से संधि की योजना बनाएं तथा उनका राज्य वापस कर दें, परंतु अभी तक उन्होंने अपनी ओर से ऐसी कोई योजना नहीं बनाई है। इसका अर्थ हुआ कि वे इस युद्ध में मरना ही चाहते हैं। अब युद्ध के स-, क्षमा कीजिए, अब अर्जुन के सामने यही समस्या है कि वे न तो अपनी ओर से युद्ध बंद करने की घोषणा ही कर सकते हैं और न ही अपने हाथों से अपने स्वजनों का वध ही करना चाहते हैं। तो फिर अर्जुन के सामने पाप से बचने का एक ही उपाय है कि अर्जुन युद्ध भूमि में ही रहें तथा अपने शस्त्रों का प्रयोग न करें तथा ऐसी स्थिति में धृतराष्ट्र के पुत्र उनका वध कर दें। परंतु जिस प्रकार से अर्जुन सोच रहे हैं ऐसा संभव नहीं है। इसीलिए इस बात के उत्तर में श्री भगवान दूसरे अध्याय के पैंतीसवें श्लोक में कहते हैं कि वे लोग अर्जुन को समझेंगे कि अर्जुन भय के कारण युद्ध से उपरत हो गए हैं। फिर अठारहवें अध्याय के साठवें श्लोक में श्री भगवान कहते हैं कि अर्जुन जिस युद्ध को मोह के कारण नहीं करना चाहते हैं उस युद्ध को विवश होकर करेंगे, क्योंकि एक क्षत्रिय का स्वभाव है युद्ध से न भागना। अब हम इस मुख्य बात पर विचार करेंगे कि अर्जुन अधर्म से बचने के लिए अपने प्राणों का त्याग करना चाहते हैं। महापुरुषों के आचरण में यह बात देखी जाती है कि वे मृत्यु से कभी भी नहीं डरते। वे पाप से बचने के लिए हर समय मरने के लिए तैयार रहते हैं। इस बात के कुछ उदाहरणों पर हम विचार करेंगे।
एक, श्रीमती सीता देवी। श्री राम की पत्नी सीता देवी अपने पिछले जन्म में वेदवती नाम की कन्या थी। वे भगवान विष्णु को अपना पति बनाने के लिए तपस्या कर रही थी। जब रावण ने वहाँ पर आकर उन्हें अपनी पत्नी बनाने के लिए उनके केश पकड़े तो उन्होंने अपने हाथ से ही तलवार का कार्य करते हुए अपने केशों को मस्तक से अलग कर दिया तथा कहा, नीच राक्षस, तूने मेरा तिरस्कार किया है, अतः अब इस जीवन को सुरक्षित रखना मुझको अभीष्ट नहीं है, इसलिए तेरे देखते देखते मैं अग्नि में प्रवेश कर जाऊँगी। इस प्रकार कहकर वेदवती प्रज्वलित अग्नि में समा गईं। बाद में यही वेदवती सीता के रूप में जब प्रकट हुई, तब रावण ने इनका हरण करके अशोक वाटिका में रखा। तो ये रावण के द्वारा फटकारी हुई तथा राक्षसियों के बीच में बैठकर उनके कठोर वचनों से बारंबार धमकाई हुई इस प्रकार विचार करने लगी, मैं इस दुष्ट रावण के हाथ से मारी जाने वाली हूँ, इसलिए यहाँ आत्मघात करने से भी मुझे कोई दोष नहीं लग सकता। ऐसा निर्णय करने पर जब सीता जी को कोई शस्त्र या विष नहीं मिला तो उन्होंने अपनी चोटी से ही फांसी लगाकर मरने का निश्चय किया। परंतु उसी समय हनुमान जी ने आकर सीता जी को श्री राम का संदेश दिया। इस प्रकार से सीता जी ने मरने का विचार छोड़ दिया। बाद में जब श्री राम ने रावण का वध कर सीता जी को अपने समक्ष बुलाया तथा अपनी शंका प्रकट की तो सीता जी ने अत्यंत दुख में भरकर लक्ष्मण जी से कहा, सुमित्रा नंदन, मेरे लिए चिता तैयार कर दो। मेरे इस दुख की यही दवा है। मिथ्या कलंक से कलंकित होकर मैं जीवित नहीं रह सकती। मेरे स्वामी मेरे गुणों से प्रसन्न नहीं हैं। इन्होंने भरी सभा में मेरा परित्याग कर दिया है। ऐसी दशा में मेरे लिए जो उचित मार्ग है उस पर जाने के लिए मैं अग्नि में प्रवेश करूँगी। इस प्रकार सीता जी ने जब अग्नि में प्रवेश किया तो अग्निदेव ने सीता जी की रक्षा की तथा श्री राम ने उन्हें स्वीकार किया। बाद में अयोध्या वासियों के मुख से सीता जी के विषय में अपवाद सुनकर जब श्री राम ने सीता जी को वाल्मीकि मुनि के आश्रम के निकट भेज दिया तो सीता जी ने उस समय भी मरने की इच्छा की, परंतु गर्भवती होने के कारण उन्होंने अपने प्राण नहीं त्यागे। वे लक्ष्मण जी से कहती हैं, सुमित्रा कुमार, मैं अपने जीवन को अभी गंगा जल, क्षमा कीजिए, अभी गंगा जी के जल में विसर्जन कर देती, परंतु इस समय ऐसा अभी नहीं कर सकूँगी, क्योंकि ऐसा करने से मेरे पतिदेव का राजवंश नष्ट हो जाएगा।
दो, श्री रामचंद्र। जिस समय श्री राम वानर यूथों तथा सुग्रीव के साथ सुवेल पर्वत के शिखर पर थे, उस समय लंका के गोपुर की छत पर रावण दिखाई पड़ा, जिसने श्री राम की पत्नी सीता का हरण किया था। सुग्रीव क्रोधपूर्वक उछलकर रावण की छत पर कूद पड़े तथा बहुत देर तक उनका रावण के साथ द्वंद्व युद्ध होता रहा। अंत में जब सुग्रीव रावण को युद्ध में थकाकर श्री राम के पास वापस आए तो श्री राम ने सुग्रीव से कहा, हे मित्र, जब तक तुम यहाँ लौट कर नहीं आए थे, उससे पहले मैंने यह निश्चित विचार कर लिया था कि युद्ध में रावण का वध करके लंका का राज्य विभीषण को दूँगा और अयोध्या का राज्य भरत को देकर अपने इस शरीर को त्याग दूँगा। श्री राम की इस बात से पता चलता है कि सुग्रीव की मृत्यु की आशंका से श्री राम शोकाविष्ट हो गए कि उन्होंने प्राण त्याग करने का निश्चय कर लिया था। इसके अतिरिक्त सीता के वियोग में भी कई बार श्री राम अपने प्राणों को छोड़ने का विचार करते हैं तथा युद्ध में लक्ष्मण जी के मूर्छित होने पर लक्ष्मण जी की मृत्यु की आशंका से श्री राम ने शोक में भरकर अपना शरीर छोड़ने का विचार किया। तीन, श्रीमती रुक्मिणी देवी। जिस समय रुक्मिणी जी का विवाह शिशुपाल के साथ होने वाला था, उस समय रुक्मिणी ने अत्यंत चिंतित होकर श्री कृष्ण को द्वारका में अपना गुप्त संदेश भेजा कि श्री कृष्ण शीघ्र ही कुंडिनपुर में आकर उनका अपहरण कर लें, अन्यथा वे अपने प्राणों को त्याग देंगी। उन्होंने कहा था, यदि मुझे आप पति के रूप में नहीं प्राप्त होंगे तो मैं अपने प्राण, उस प्राण को त्याग दूँगी जो मेरे द्वारा की जाने वाली कठिन तपस्या के कारण क्षीण हो जाएगा। तत्पश्चात सैकड़ों जन्म तक परिश्रम करने के बाद मुझे शायद आप प्राप्त हो सकें। इस बात से पता चलता है कि रुक्मिणी ने निश्चय कर लिया था कि यदि उनका विवाह शिशुपाल के साथ होगा तो वे भोजन तथा जल न ग्रहण करके अपने शरीर को त्याग देंगी। चार, श्रील मुरारी गुप्त। श्री चैतन्य महाप्रभु का अपने ऊपर अत्यंत स्नेह देखकर मुरारी गुप्त ने विचार किया कि इन्होंने श्री राम अवतार के समय जब अपनी अत्यंत प्रिय पत्नी सीता देवी का भी बिना किसी अपराध के त्याग कर दिया था तो फिर ये एक दिन मेरा भी त्याग कर देंगे, इसमें क्या आश्चर्य। अतः इसके पूर्व ही रात्रि में अपना शरीर त्यागने के विचार से एक तेज धार की कटारी यत्नपूर्वक ले आए तथा उसे अपने घर के भीतर रख दिया। परंतु श्री चैतन्य ने मुरारी गुप्त को प्रेम पूर्वक डांटा तथा उन्हें इस विचार से विमुख कर दिया।
पाँच, श्री चैतन्य महाप्रभु। नवद्वीप में जब श्री चैतन्य महाप्रभु भक्तों के साथ kirtan तथा नृत्य का आनंद लिया करते थे तो अनेक पाखंडी उनसे तथा उनके भक्तों से ईर्ष्या करने लगे। एक बार श्री चैतन्य महाप्रभु का उन पाखंडियों के साथ कुछ संभाषण हुआ, जिससे उन्हें ऐसा अनुभव होने लगा कि उन निंदकों से बात करने के कारण उनका कृष्ण के प्रति प्रेम समाप्त हो गया है। इसलिए अत्यंत शोक के कारण आत्महत्या करने के लिए वे गंगा जी में कूद पड़े, परंतु नित्यानंद प्रभु तथा हरिदास ठाकुर ने प्रयास करके उन्हें गंगा जी से बाहर निकाला। छह, रघुनाथ दास गोस्वामी। श्री चैतन्य महाप्रभु के अंतर्धान होने के पश्चात रघुनाथ दास गोस्वामी श्री चैतन्य महाप्रभु के विरह में गोवर्धन पर्वत की चोटी से नीचे कूदकर अपने प्राणों का त्याग करना चाहते थे, परंतु श्रील रूप गोस्वामी तथा सनातन गोस्वामी के समझाने पर प्रतिदिन तीन घंटे श्री चैतन्य महाप्रभु का गुणगान करते हुए वे जीवन धारण करने के लिए तैयार हुए। श्रील सात, श्रील सनातन गोस्वामी। जिस समय श्रील सनातन गोस्वामी के शरीर में पके खाज का रोग होने के कारण दुर्गंध युक्त पीब बहने लगी तो उन्होंने अपने को अत्यंत नीच समझकर जगन्नाथ रथ यात्रा के दिन रथ के पहिए के नीचे दबकर शरीर को त्यागने का विचार किया। परंतु चैतन्य महाप्रभु अंतर्यामी होने के कारण इस बात को जान गए तथा उन्होंने सनातन गोस्वामी को प्रेम पूर्वक डांटा तथा कहा, तुम्हारा शरीर मेरी संपत्ति है, तुम्हें मेरी संपत्ति को नष्ट करने का कोई अधिकार नहीं है। इस प्रकार सनातन श्री चैतन्य महाप्रभु की सेवा में जीवन धारण करने के लिए तैयार हुए। आठ, नरसी मेहता। नरसी जी एकादशी के दिन भोजन न ग्रहण करके दिन भर kirtan में लगे रहते थे। एक दिन इनके घर के द्वार पर एक भूखा ब्राह्मण भोजन मांगने के लिए आया। जब नरसी जी ने उसे बताया कि वे एकादशी के दिन न तो स्वयं भोजन करते हैं और न ही किसी को भोजन खिलाते हैं, तो वह ब्राह्मण यह कहकर इनके द्वार पर ही लेट गया कि जब नरसी उन्हें भोजन देंगे तभी वह भोजन करेगा। दूसरे दिन प्रातः नरसी ने देखा कि वह ब्राह्मण उनके द्वार पर ही मरा हुआ पड़ा है। भोजन न मिलने से उसकी मृत्यु का कारण अपने को ही मानकर नरसी ने विचार किया कि उस ब्राह्मण के शरीर को अपनी गोद में रखकर वे अग्नि में जल जाएँगे। इस प्रकार जब नरसी प्रज्वलित अग्नि में बैठे थे तो वे अग्नि में नहीं जले तथा उन्होंने देखा कि उस ब्राह्मण के रूप में श्री कृष्ण ही उनकी परीक्षा लेने के लिए आए थे। नौ, श्रीमती सती देवी।
जब सती जी अपने पिता दक्ष के यज्ञ में आई तथा उन्होंने देखा कि उनके पति शिवजी से द्वेष होने के कारण दक्ष ने यज्ञ में शिवजी को कोई भाग नहीं दिया तो उन्होंने अत्यंत क्रोध और दुख के कारण अपने पिता दक्ष की निंदा की तथा अपनी योग शक्ति के द्वारा अपने शरीर को जला दिया। इस प्रकार उन्होंने दूसरा जन्म पर्वतों के राजा हिमालय की पुत्री के रूप में लिया। इस प्रकार हम देखते हैं कि भक्तगण अपने परम कल्याण के लिए आवश्यकता पड़ने पर अपना शरीर त्यागने के लिए सदैव तैयार रहते हैं। उन्हें मृत्यु से कोई भय नहीं रहता। उन्हें इस भौतिक संसार में अपनी आयु बढ़ाने की कोई इच्छा नहीं होती। अर्जुन पाप कर्मों से बचना चाहते हैं। उन्हें अपनी मृत्यु की चिंता नहीं है। अर्जुन ने पिछले श्लोक में कहा था, अहो बत महत्पापम कर्तुं व्यवसिता वयं यद्राज्य सुखलोभेन हन्तुं स्वजनम् उद्यताः। अर्थात हम राज्य सुख के लोभ से अपने स्वजनों का वध रूप महान पाप करने के लिए तैयार हुए हैं। तथा इस श्लोक में अर्जुन क्षेमतरम शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। तथा इस श्लोक में अर्जुन क्षेमतरम शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। क्षेम का अर्थ है सुरक्षा तथा क्षेमतर शब्द तुलनात्मक है, जिसका अर्थ है अधिक सुरक्षा। सामान्य रूप से सुरक्षा का अर्थ है अपने जीवन की रक्षा, और इस प्रकार की सुरक्षा तो पशु और मनुष्य दोनों ही करते हैं। अपने जीवन की रक्षा के लिए भोजन करना आवश्यक है, इसलिए सभी लोग भोजन करते हैं। अपने जीवन की रक्षा के लिए निद्रा आवश्यक है, इसलिए सभी लोग सोते हैं। अपने जीवन की रक्षा के लिए घर तथा वस्त्रों की आवश्यकता है, इसलिए किसी न किसी रूप में सभी लोग घर तथा वस्त्रों का प्रयोग करते हैं। इस प्रकार अपने जीवन की रक्षा के लिए अनेक प्रकार के कार्य आवश्यक हैं, जिनमें सभी लोग लगे हुए हैं, परंतु एक दूसरी प्रकार की सुरक्षा है जो मनुष्य के जीवन में ही होती है, पशुओं पक्षियों के जीवन में नहीं। वह है पाप कर्मों से अपनी रक्षा, और यह सुरक्षा अपने जीवन की रक्षा से अधिक महत्वपूर्ण है। इसलिए अर्जुन अपने जीवन का त्याग करके भी अपनी पापों से रक्षा करना चाहते हैं, और इस कार्य को अर्जुन क्षेमतर अर्थात अधिक सुरक्षा कह रहे हैं। अर्जुन मनुष्यों में उत्तम होने के कारण इस बात पर विचार कर रहे हैं। जहाँ तक सिद्धांत की बात है, अर्जुन का यह सिद्धांत सही है कि अपने जीवन की रक्षा की तुलना में पापों से अपनी रक्षा करना अधिक सुरक्षा है। परंतु अर्जुन की यदि कोई त्रुटि है तो वह यह क्षमा कीजिए, तो वह समझने में है। अर्जुन जिस कार्य को पाप समझ रहे हैं वह पाप नहीं है, अन्यथा अर्जुन वास्तव में महात्मा है, क्योंकि वे अपने जीवन को तुच्छ समझते हुए पापों से बचने का प्रयास कर रहे हैं। अर्जुन अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए कोई पाप नहीं करना चाहते हैं, जबकि अनेक लोग ऐसे हैं कि वे अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए अनेक प्रकार के पाप करते हैं तथा उनके जीवन में पाप बढ़ता चला जाता है। उनका जीवन बेकार है। अच्छा है यदि वे मर जाएं, क्योंकि मरने से उनके पाप कर्म बंद हो जाएंगे। वास्तव में धृतराष्ट्र के पुत्रों का मरना अच्छा है, क्योंकि वे अपने जीवन में पापों को बढ़ाते जा रहे हैं। गीता के तीसरे अध्याय के सोलहवें श्लोक में श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, अघायुरिंद्रिया रामो मोघम पार्थ सजीवति। अर्थात ऐसा व्यक्ति केवल इंद्रियों की तुष्टि के लिए व्यर्थ ही जीवित रहता है। ऐसे व्यक्ति के लिए भगवान दो शब्दों का प्रयोग करते हैं, अघायु और इंद्रियाराम। अघायु दो शब्दों से मिलकर बना है, अघ और आयु। अघ का अर्थ है पाप और आयु का अर्थ है जीवन। इस प्रकार अघायु का अर्थ हुआ पाप का जीवन। तो भगवान कहते हैं कि वह जितना अधिक आयु बिताता है उतना ही अधिक पापों को जोड़ता जाता है। जितनी अधिक उसकी आयु बढ़ती जाती है उतना ही अधिक उसके पापों का भंडार भी बढ़ता जाता है। अब हम दूसरे शब्द इंद्रियाराम पर विचार करेंगे। इंद्रियाराम के विपरीत आत्माराम होता है। आत्माराम की व्याख्या भगवान इसके अगले श्लोक में करते हैं। जो व्यक्ति आत्मा में ही रति वाला है, आत्मा में ही तृप्ति वाला है और आत्मा में ही संतुष्टि वाला है, उसके लिए कोई कर्तव्य नहीं है। यदि इसी प्रकार से देखा जाए तो इंद्रियाराम शब्द की भी व्याख्या की जा सकती है। जो व्यक्ति इंद्रियों में ही रति चाहता है, इंद्रियों में ही तृप्ति चाहता है तथा इंद्रियों में ही संतुष्टि चाहता है, अर्थात वह व्यक्ति अपनी इंद्रियों की ही सेवा में लगा हुआ है। चूँकि उसकी इंद्रियां काम शत्रु के अधीन है, इसलिए उसके इंद्रियां भी उसकी शत्रु बन जाती है तथा उससे पाप कर्म करवाती हैं। दूसरी ओर आत्मा का अर्थ है श्री कृष्ण, तो आत्मा राम का अर्थ हुआ वह व्यक्ति जो श्री कृष्ण की सेवा में लगा हुआ है। चूँकि श्री कृष्ण सभी जीवों के सुहृद हैं, इसलिए श्री कृष्ण की सेवा करने वाले को श्री कृष्ण सभी पापों से छुड़ाते हैं। चूँकि अर्जुन श्री कृष्ण की सेवा में लगे हैं, इसलिए अर्जुन आत्मा राम हैं, इसलिए उन्हें जीने का अधिकार है। जबकि धृतराष्ट्र के पुत्र अपनी इंद्रियों की सेवा में लगे हुए इंद्रियां राम हैं।
इसलिए उन्हें जीने का अधिकार नहीं है। फिर भी जो श्री कृष्ण भक्त हैं, उनके लिए जीने और मरने में कोई अंतर नहीं है। वास्तव में मृत्यु उनके लिए वस्त्र परिवर्तन के समान शरीर का परिवर्तन होती है। उनके कार्य में कोई परिवर्तन नहीं होता। भक्तों को मृत्यु की कोई चिंता नहीं होती। वे तो केवल इतना ही चाहते हैं कि वे प्रत्येक जन्म में श्री कृष्ण की सेवा करें। इस श्लोक में अर्जुन ने कहा है कि धृतराष्ट्र के पुत्र शस्त्रों को धारण करके शस्त्र रहित अर्जुन का वध करें तो अधिक अच्छा है। परंतु प्रश्न उठता है कि अर्जुन यदि मरना ही चाहते हैं तो वे अपने शस्त्र के द्वारा ही अपना वध कर सकते हैं। वे ऐसा क्यों चाहते हैं कि धृतराष्ट्र के पुत्र उनका वध करें? तो इसका उत्तर है कि अर्जुन जानते हैं कि यदि वे अपने शस्त्र से अपना वध करेंगे तो उन्हें आत्महत्या का पाप लगेगा। यह भी एक महत पाप है। इस प्रकार हम देखते हैं कि अर्जुन सभी प्रकार से पाप कर्म से बचना चाहते हैं। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, क्षत्रियों के युद्ध नियमों के अनुसार ऐसी प्रथा है कि निहत्थे तथा विमुख शत्रु पर आक्रमण न किया जाए। किंतु अर्जुन ने निश्चय किया कि शत्रु भले ही इस विषम अवस्था में उन पर आक्रमण कर दें, किंतु वे युद्ध नहीं करेंगे। उन्होंने इस पर विचार नहीं किया कि दूसरा दल युद्ध के लिए कितना उद्यत है। इन सब लक्षणों का कारण उनकी दयार्द्रता है, जो भगवान का महान भक्त होने के कारण उत्पन्न हुई। HareKrishna.